देश में पड़ते पेट्रोल और डीजल के दामों को लेकर कॉंगरिस कारे करता अलग-अलग जगाहूं पर आज केंद्रिक सरकार के खिलाब धरना प्रदशन कर रहे हैं इस कड़ी में आज दिल्ली के अलिपूर और बुराडी के पेट्रोल पंप पर कॉंग्रेस के पदादीकारी और कॉंग्रेस कारे करताओं ने विरोज जदाया वहीं बीजेपी और केजिवल सरकार की खिलाब जमकर नारे बाजी भी की हाथों में तक्तियां लेकर कॉंग्रेस के पदादीकारी और कारे करता पेट्रोल पंप के सामने खड़े हो गए इस प्रदर्शन में दिल्ली के जिन्दपूर के पेट्रोल पंप पर खड़े कॉंग्रेस के नरेला विधान सभा सेफपूर में प्रत्याशी रहे सिधार्त कुंडू और उनके तूसरे कारे करता भी मौजूद रहे ये लोग दिल्ली सरकार और केंसरकार दोनों को महंगे पेट्रोल और डीजल के दामों के लिए जिम्मेदाय ठहरा रहे हैं कि मैं और देश में ये केजरिवाल और मोधी सरकार आई है जब से देश की और दिल्ली की जनता बेहाल है इन्होंने हर चीज में सारे रिकोर्ड तोड़ दिये हैं महंगाई करोना की मामारी से लोगवाग बेरोजगार हो रहे हैं उनके पास पैसा नहीं हैं बेरोजगार हैं काम दंदनी हैं उपर से महंगाई पैट्रोर डीजल टेल के भारी दामा में ज़र धी कर रहे हैं हम इन निकम्मी सरकारों से के चेतावनी देते हैं कि ये तेल की और बहेंगाई की बढ़ती किम्तों को वापस ले और नितिकता क्या दार पर इस्तिफा दें सेंटर डिल्ली के कई इलाकों के पेट्रोल पंप पर खड़े होकर कॉंग्रेस कारे करताओं ने कें सरकार के खिलाफ प्रदशन किया है इनकी सरकार से ये ही मांग है कि पेट्रोल के दामों को कम किया जाए नवोधे टाइम्स के लिए करूँ अपिर किस साथ अनिकुमार और आनन कुमार की पोच देखे।